क्या सच में BJP पार्टी को रात को नींद नहीं आती है? आखिर क्यों BJP पार्टी को कांग्रेस पार्टी से डर है? आखिर क्यों BJP जो है लगातार अपने मुद्दों से भटकती है? नमस्कार, आपके साथ मैं हूं ऋतिक सबिता, स्वागत है आपका SPN9NEWS में। दर्शकों, आपको बता दें कि यहां पर छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री bhupesh baghel एक बार फिर चर्चाओं का विषय बन चुके हैं। bhupesh baghel ने चुनाव के पहले पहले BJP पार्टी को आईना दिखा दिया। BJP पार्टी को यह दिखा दिया कि आपको नींद क्यों नहीं आती है और सारा सच खोल दिया। आखिर क्या कुछ कह रहे हैं bhupesh baghel, आप खुद ही सुनिए।
पंद्रह साल भारतीय जनता पार्टी की सरकार रही। बस्तर के बाहर जो छत्तीसगढ़ के लोग हैं, बस्तर आने से डरते थे और छत्तीसगढ़ के बाहर के लोग छत्तीसगढ़ आने से डरते थे, क्योंकि नक्सलियों का इतना दहशत था, कोई आने को तैयार नहीं होता था। जब हम लोग घर से निकलते थे तो परिवार के लोग चिंतित रहते थे, उनके रातों की नींद हराम हो जाती थी। जब तक के हम लोग घर नहीं लौटते थे तब तक के उनको ये विश्वास नहीं होता था कि हम लोग सकुशल लौट गए। राष्ट्रीय राजमार्ग के पांच किलोमीटर इधर और पांच किलोमीटर इधर, पांच किलोमीटर दाएं बाएं ही सरकार थी। बचत तो नक्सल का दहशत। बस्तर के आदिवासियों के जीवन की कल्पना आप नहीं कर सकते। एक तरफ नक्सलियों का दबाव तो दूसरे तरफ पुलिस का डर। दोनों तरफ से गोलियां चलती थी, लेकिन सीना हमारे आदिवासियों का होता था। कितने नि-, कितने ऐसे निर्दोष आदिवासी हैं जिसको नक्सली बता के जेल में ठूस दिया गया था। गांव के गांव उजाड़ दिए गए थे, स्कूलें बंद, इलाज की कोई व्यवस्था नहीं, रोजगार कुछ नहीं। भारतीय जनता पार्टी की सरकार में आदिवासी को जो प्रमुख लघु उपज है महुआ को सड़क में फेंकना पड़ा था। यह स्थिति बस्तर में। लेकिन मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा, राहुल गांधी जी इसी मंच में चुनाव के आखिरी दिन आचार संहिता समाप्त होने के एक घंटा पहले राहुल जी इसी मंच में आए थे और यहां के लोगों के ऐसी सभा थी, लाखों लोग आए थे और बस्तर के आदिवासियों को, यहां के किसानों को, मजदूरों को विश्वास दिलाया था कि हम सुरक्षा देंगे, रोजगार देंगे, शांति लौटाएंगे, बस्तर के लोगों के जल, जमीन, जंगल का जो अधिकार उसे वापस करेंगे। और बस्तर के आदिवासियों ने विश्वास व्यक्त किया और 12 में से 11 विधानसभा कांग्रेस की झोली में आपने डाला। उपचुनाव में फिर देवती भाभी जीत के आई, 12 के 12 विधायक कांग्रेस के, यहां का सांसद कांग्रेस का, यहां का महापौर कांग्रेस का, यहां के जिला पंचायत और जनपद के अध्यक्षगण सब कांग्रेस के।
तो सुना आपने इस वीडियो को। इस वीडियो को सुनने के बाद आपको पता लग गया होगा कि किस तरीके से यहाँ पर bhupesh baghel जो है हमलावर हैं, लगातार एक के बाद एक बड़ा खुलासा कर रहे हैं और हंसते हंसते सारी बातें कह देते हैं। दर्शकों, मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि क्या ये सच है? 2014 के बाद आखिर क्यों BJP पार्टी पर पूरा विपक्ष हमलावर है और ये बात कर रहा है कि BJP पार्टी अपनी रणनीतियां तो ठीक से करती है लेकिन मुद्दों को भटका देती है, जनता को भुला देती है। जब आपसे सवाल पूछा जाता है तो आप सवाल को का जवाब नहीं देते हैं। अडानी के मुद्दे पर सवाल पूछो, जवाब नहीं है। महंगाई के मुद्दे पर सवाल पूछो, जवाब नहीं है। यहाँ पर जो है, अ, बेरोजगारी के मुद्दे पर सवाल पूछो, जवाब नहीं है। शिक्षा, स्वास्थ्य, किसान, किसी भी मुद्दे पर जो है BJP पार्टी जवाब नहीं देती है। तो क्या ये माना जाए कि BJP पार्टी के अंदर जो विचार चलता है उसमें विपक्ष नाम का शब्द ही नहीं है? और bhupesh baghel ने क्या कुछ कहा है, इससे आपको आप सहमत है तो कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताएं। आज के लिए सिर्फ इतना ही। देखते रहिए SPN9NEWS।